दोस्तों, आठ मिनट की इस छोटी सी वीडियो में आज हम सीखेंगे लगभग 100 पशुओं के नाम, उन्हें इंग्लिश और हिंदी में क्या कहते हैं। आप आसानी से और बेहतर तरीके से समझ पाएं, इसलिए मैंने इसमें इंग्लिश और हिंदी दोनों नाम के साथ-साथ उन एनिमल्स की pictures भी आपके लिए इस वीडियो में दी हैं। तो दोस्तों, बिना समय को खराब किए चलिए शुरू करते हैं। हाथी। हाथी को इंग्लिश में एलिफेंट कहते हैं। छिपकली। छिपकली को इंग्लिश में लिजर्ड कहते हैं, लिजर्ड। बकरी का बच्चा इंग्लिश में किड या बेबी गोट कहलाता है, यानी कि बकरी के बच्चे को इंग्लिश में किड भी कहा जाता है और बेबी गोट भी कह देते हैं, किड और बेबी गोट। पिल्ला इंग्लिश में पपी कहलाता है। पिल्ला यानी कुत्ते का बच्चा, यानी कि कुत्ते के बच्चे को इंग्लिश में पपी कहते हैं, पपी। बाघ। बाघ को इंग्लिश में टाइगर कहा जाता है, टाइगर। खटमल को इंग्लिश में बग या बेड बग कहते हैं। तेंदुआ या चीता इंग्लिश में लेपर्ड या पैंथर कहलाता है, लेपर्ड या पैंथर। दीमक को इंग्लिश में वाइट आंट या टर्माइट कहते हैं, वाइट आंट या टर्माइट। बिच्छू को इंग्लिश में स्कॉर्पियन कहते हैं। बिच्छू की काफ़ी सारी प्रजातियां होती हैं जिनका रंग अलग-अलग होता है और अलग-अलग तरीके के बिच्छू दुनिया में पाए जाते हैं। केकड़े को इंग्लिश में क्रैब कहते हैं। देखने में केकड़ा भी बिच्छू जैसा सा ही लगता है, क्रैब, केकड़ा। लंगूर। लंगूर को इंग्लिश में एप कहते हैं, बबून या गिबन भी इसको कहा जाता है, एप, बबून या गिबन। बंदर को इंग्लिश में मंकी कहते हैं, मंकी। बंदर की भी बहुत सारी अलग-अलग प्रजातियां होती हैं और उनके भी अलग-अलग नाम होते हैं। किसी भी जंगली पशु को बीस्ट या वाइल्ड एनिमल्स कहा जाता है। बीस्ट ज़्यादातर उस खतरनाक या बड़े जानवर को कहा जाता है जो बहुत खतरनाक होता है। दरियाई घोड़ा। दरियाई घोड़े को इंग्लिश में हिपोपोटामस कहते हैं, हिपोपोटामस। ऊंट को इंग्लिश में कैमल कहा जाता है। ऊंट को रेगिस्तान का जहाज भी कहा जाता है और इंग्लिश में ऊंट को कहते हैं कैमल। सुअर। सुअर को इंग्लिश में पिग कहते हैं, पिग। मगरमच्छ को इंग्लिश में क्रोकोडाइल कहते हैं, क्रोकोडाइल। जेब्रा को इंग्लिश में भी जेब्रा ही कहते हैं और कुछ लोग इसको हिंदी में धारीदार घोड़ा या धारीदार गधा भी कहते हैं। याक। याक बैल की ही प्रजाति है, इसको याक कहते हैं। ये ऐसा दिखता है। सांड। सांड को इंग्लिश में बुल कहा जाता है, बुल। इसको इंग्लिश में ओक्स भी कहा जाता है। कुतिया। कुतिया को इंग्लिश में बिच कहते हैं, बिच। चिंपैंजी। चिंपैंजी को इंग्लिश में चिंपैंजी ही कहा जाता है। ये भी एक बंदर की ही प्रजाति है। छछूंदर को इंग्लिश में मस्करेट कहा जाता है, छछूंदर, मस्करेट।
बछिया को इंग्लिश में हेफर, स्टीयर या शी काफ कहते हैं। हेफर, स्टीयर या शी काफ। और बछड़े को इंग्लिश में काफ कहते हैं, सी ए एल एफ काफ। खरगोश को इंग्लिश में रैबिट या हेयर कहते हैं, रैबिट या हेयर। सुअर को इंग्लिश में हॉग भी कहते हैं और पिग भी कहा जाता है, हॉग या पिग। भेड़ को इंग्लिश में यू या शीप कहते हैं। ई डब्ल्यू ई को इंग्लिश में यू बोला जाता है, यू, यू। चूहा, चूहे को इंग्लिश में माउस या रैट कहते हैं। बिल्ली के बच्चे को इंग्लिश में किटन कहा जाता है, किटन। बारहसिंगा इंग्लिश में एंटेलोप या रेनडियर कहलाता है, एंटेलोप या रेनडियर। पेंगुइन एक प्रकार का समुद्री बगुला होता है और पेंगुइन को हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही पेंगुइन कहा जाता है। मेमना, मेमने को इंग्लिश में लैम कहते हैं, लैम। भैंस, भैंस को इंग्लिश में बफेलो कहा जाता है, बफेलो। शेर या सिंह को इंग्लिश में लायन कहते हैं, लायन। कांटेदार जंगली चूहा, ये कांटेदार जंगली चूहा है, इसको हेजहोग कहा जाता है, हेजहोग, हेजहोग। टट्टू को इंग्लिश में पोनी कहते हैं, पोनी। भंवरा, भंवरे को इंग्लिश में बम्बलबी कहते हैं, भंवरा, बम्बलबी। बैल, बैल को इंग्लिश में ओक्स कहते हैं, ओक्स। चींटी, चींटी को इंग्लिश में आंट कहते हैं, आंट। मच्छर, मच्छर को इंग्लिश में मॉस्किटो कहते हैं, मॉस्किटो, मॉस्किटो। कंगारू, कंगारू को इंग्लिश में भी कंगारू ही कहा जाता है। गिलहरी, गिलहरी को इंग्लिश में स्क्वेरल कहते हैं, स्क्वेरल। घोंगा, घोंघे को इंग्लिश में स्नेल कहते हैं, स्नेल। लकड़बग्घा, लकड़बग्घे को इंग्लिश में हाइना कहते हैं, हाइना। हिरनी को इंग्लिश में हिंद कहते हैं या फीमेल डियर कहते हैं, हिंद या फीमेल डियर। गधा, गधे को इंग्लिश में डोंकी कहा जाता है, डोंकी। मक्खी, मक्खी को इंग्लिश में बी या फ्लाई कहते हैं और जो घरेलू मक्खी होती है उसको हाउस फ्लाई भी कहा जाता है। ध्रुवीय भालू, ध्रुवीय भालू बर्फ में पाया जाने वाला एक भालू की प्रजाति है और इसको पोलर बेयर कहते हैं, पोलर बेयर। मकड़ी, मकड़ी को इंग्लिश में स्पाइडर कहा जाता है, स्पाइडर। कछुआ, कछुए को इंग्लिश में टर्टल या टॉर्टोइज कहते हैं, टर्टल या टॉर्टोइज। शिकारी कुत्ता, ये एक प्रकार का शिकारी कुत्ता होता है, इसको हाउंड कहते हैं, हाउंड। सुअरी, सुअरी यानी फीमेल सुअर को स्वाइन कहते हैं, स्वाइन। हिरण का बच्चा, हिरण के बच्चे को फान कहते हैं, फान।
झबरा कुत्ता या एक प्रकार का शिकारी कुत्ता, इसे स्पैनियल कहते हैं, स्पैनियल। पांडा, पांडा को हिंदी में रीछ बिलाव भी कहते हैं और ये एक प्रकार का मांसाहारी रीछ यानी भालू है जो हिमालय और तिब्बत के मैदानी भागों में पाया जाता है। पांडा। कस्तूरी हिरण, कस्तूरी हिरण को मस्क डियर भी कहा जाता है, मस्क डियर। वन मानुष, वन मानुष गोरिल्ला को कहते हैं, गोरिल्ला। मेंढक, मेंढक को इंग्लिश में फ्रॉग कहते हैं, फ्रॉग। लोमड़ी, लोमड़ी को इंग्लिश में फोक्स कहा जाता है, फोक्स। नेवला, नेवले को इंग्लिश में मंगूज कहते हैं, मंगूज। गेंडा, गेंडे को इंग्लिश में राइनोसोरस कहते हैं, राइनोसोरस। भेड़िया, भेड़िए को इंग्लिश में वोल्फ कहते हैं, वोल्फ। घड़ियाल, घड़ियाल मगरमच्छ जैसा ही दिखने वाला एक जानवर होता है और इसको इंग्लिश में एलिगेटर कहते हैं, एलिगेटर। चमगादड़, चमगादड़ को इंग्लिश में बैट कहा जाता है, बैट। गिरगिट, गिरगिट को इंग्लिश में कमेलियन कहते हैं, कमेलियन। घोड़ा, घोड़े को इंग्लिश में हॉर्स कहते हैं, हॉर्स। साही, साही को इंग्लिश में पॉर्क्यूपाइन कहते हैं, पॉर्क्यूपाइन। गाय, गाय को इंग्लिश में काव कहा जाता है, काव। कुत्ता, कुत्ते को इंग्लिश में डॉग या डॉगी कहते हैं, डॉग या डॉगी। हिरन को इंग्लिश में डियर या बक भी कहा जाता है, डियर या बक। तितली को इंग्लिश में बटरफ्लाई कहते हैं, बटरफ्लाई। बकरा, बकरे को इंग्लिश में ही गोट कहते हैं, ही गोट। सियार, सियार को इंग्लिश में जैकल कहा जाता है, जैकल। गाय का बच्चा या बछड़ा इंग्लिश में काफ कहलाता है, काफ। जंगली भैंसा या जंगली बैल को इंग्लिश में बिसन या वाइल्ड बफेलो कहते हैं, बिसन या वाइल्ड बफेलो। खच्चर को इंग्लिश में हिनी या म्यूल कहते हैं, हिनी या म्यूल। भालू, भालू को इंग्लिश में बियर कहते हैं, बियर। बकरी, बकरी को इंग्लिश में गोट कहते हैं, गोट। जंगली सुअर, जंगली सुअर को इंग्लिश में बोर या वाइल्ड बोर कहते हैं, बोर या वाइल्ड बोर। वाइल्ड का मतलब होता है जंगली। जिराफ, जिराफ को इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही जिराफ कहा जाता है। ये इस तरीके का एक लंबी गर्दन वाला शाकाहारी जीव होता है। घोड़ी, घोड़ी को इंग्लिश में मेयर कहते हैं, मेयर। सर्प या सांप को इंग्लिश में स्नेक कहा जाता है, स्नेक। सांप की भी बहुत सारी प्रजातियां होती हैं, उनके भी अपने अलग-अलग नाम होते हैं और भारत में पाए जाने वाले ज़्यादातर सांप जहरीले नहीं होते हैं। और अगर आपको पता है कि सबसे जहरीला सांप कौन सा होता है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बिल्ली, बिल्ली को इंग्लिश में कैट कहा जाता है, कैट। दोस्तों यहाँ पे आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, अगर आप चाहते हैं कि ये सारे जानवरों के नाम आपको हमेशा याद रहें तो इसके लिए इस वीडियो को आप रिवाइज ज़रूर करते रहिएगा। यानी कि अगर आपने एक महीने में चार बार इस वीडियो को देख लिया, यानी कि हर हफ्ते एक बार इस वीडियो को देख लिया, तो आपको ये परमानेंटली याद हो जाएंगे। और आप हर रोज इंग्लिश के 10 नए वर्ड सीखने के लिए इस चैनल के होम पेज पर जाकर प्लेलिस्ट्स में जा सकते हैं। वहां पर आपके लिए मैंने 10-10 वर्ड की प्लेलिस्ट बनाई है जो 500 के आसपास प्लेलिस्ट अवेलेबल हैं, यानी कि आप अगले 500 दिनों तक हर रोज 10 नए वर्ड बिना किसी मेहनत के सीख सकते हैं।
चैनल पे और भी वीडियोस हैं जिन्हें आप जाके देख सकते हैं। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।